India and the world. The Indian landmass has a central location between the East and West Asia. देखो इंडिया की जो लोकेशन है, अगर हम ऊपर वाला पार्ट देखते हैं इंडिया का, तो उसकी जो लोकेशन है हमारी कंट्री की, ये काफ़ी सारे कंट्रीज़ जो है, है ना, जैसे यहाँ पाकिस्तान, यहाँ पर अफगानिस्तान, ठीक है, इसके अलावा यहाँ पर जो कंट्रीज़ है ईरान, इराक, तो ये काफ़ी सारे इंडिया मतलब कंट्रीज से इंडिया जो है वो लैंड लॉक्ड है, मतलब कि ज़मीन के थ्रू उनका रास्ता है, ठीक है। अब हम देखें कुछ कंट्रीज ऐसी है जहाँ से इंडिया कनेक्टेड तो है बट वो कनेक्टेड है ओशन रूट्स के थ्रू, ठीक है। तो इस तरह से इंडिया की लोकेशन कुछ ऐसी है कि वो काफ़ी सारे देशों को कनेक्ट करता है, स्ट्रेटेजिकली कनेक्ट करता है, जिस वजह से इंडिया में ट्रेड काफ़ी इजीली हो पाता है, ठीक है। The Indian landmass has central location between the East and West Asia. Strategical central location of India, मतलब हम बोल सकते हैं कि इंडिया की जो लोकेशन है वो इस तरह से है कि वो, यहाँ देखते हैं हम मैप में, so this is our India, ठीक है, this is our India. देखो इस तरफ से और इस तरफ से, ठीक है, यूरोप के देशों को भी कवर करती है, करता है और बाकी जो अदर देश है, ठीक है, ईस्ट के देश और वेस्ट के देश, ठीक है, तो ये सारे के सारे जो देश है उसको कनेक्ट करता है। It is the India's eminent position. अब देखो इंडिया की पोजीशन जो है ना, जैसे अगर हम बात करें, यहाँ एक सवाल है कि इंडियन ओशन, एक ओशन का नाम इंडिया के नाम पे है, इंडियन ओशन, तो यहाँ समझने वाली बात यह होगी कि इंडिया जो है उसकी स्ट्रेटेजिकल लोकेशन के वजह से, क्योंकि वो यूरोप की कंट्रीज़ को भी कनेक्ट करता है और काफ़ी सारी ईस्टर्न कंट्रीज़ को भी कनेक्ट करता है, ठीक है, वेस्टर्न कंट्रीज़ को भी कनेक्ट करता है। तो इसके लिए इसकी जो स्ट्रेटेजिकल लोकेशन है, तो उस स्ट्रेटेजिकल लोकेशन को ध्यान में रख कर के इंडिया का नाम जो है, मतलब एक ओशन का नाम इंडियन ओशन रखा गया है, एक कंट्री के नाम पर एक ओशन का नाम दिया गया है, ठीक है। अगर हम देखें इंडियन ओशन, तो इंडियन ओशन ये हमें दिखाई दे रहा है। अब ये इंडियन जो पेनिनसुला है, ठीक है, जो तीनों तीन पार्ट से पानी से घिरा हुआ है, तो ये इंडियन ओशन को, ये जो पेनिनसुलर है इंडियन पेनिनसुला, तो ये इंडियन ओशन को टू पार्ट्स में डिवाइड करता है। इस तरफ है बे ऑफ बंगाल और इस तरफ है अरेबियन सी, ये हमें याद रखना है। इस तरफ है बे ऑफ बंगाल और इस तरफ है अरेबियन सी। और जो ओशन है ये इंडियन ओशन है। हमने अभी डिस्कस किया कि इस ओशन का नाम हमारी कंट्री के नाम पे क्यों है, क्योंकि इंडिया की स्ट्रेटेजिकल लोकेशन के वजह से, ठीक है। अब अगर हम आगे देखें तो यहाँ पर एक इम्पॉर्टेंट सा टॉपिक दिया हुआ है आपको, जो कि डिस्कस कर लेते हैं हम। देखो ये मुंबई है, ठीक है, और यहाँ पर है ब्रिटेन, है ना। तो ब्रिटेन से पुराने समय में क्या होता था, अगर इंडिया आना है तो इस तरीके का ये वाला रूट यूज़ किया जाता था। हम देख रहे हैं ये रूट जो है काफ़ी ज़्यादा लॉन्ग है, 19,800 किलोमीटर। अब क्या होता है, नाइन्टी सिक्स में, ठीक है, देख लेते हैं एक बार, ये देखो 1869 में, सॉरी, तो 1869 में क्या होता है, स्वेज कैनल का निर्माण होता है, स्टैब्लिशमेंट होता है स्वेज कैनल का, ठीक है, 1869 में। तो यहाँ से जो है अब स्वेज कैनल के बनने के बाद ये देखो यहाँ से एक स्ट्रेटेजिकल रूट हमें मिल गया, जिससे क्या हो गया, हमारा जो आ, हम जो कनेक्ट हो रहे थे ब्रिटेन से, ठीक है, तो ये या बाकी के यूरोपियन देश से, तो ये हमारे लिए काफ़ी आसान हो गया। अब जो हमें रास्ता तय करना था वो सिर्फ 11,600 किलोमीटर दूर का था, ठीक है ना। तो इस तरह से हम देख सकते हैं जो है इंडिया की लोकेशन किस तरह से मायने रखती है पूरे, ना सिर्फ इंडिया के लिए बल्कि पूरे वर्ल्ड के लिए, ठीक है। तो ये यहाँ पर एक इम्पॉर्टेंट फैक्ट दिया है जिससे मे बी क्वेश्चंस आ सकते हैं, तो ये आप बिल्कुल अच्छे से याद रखोगे। 1869। Okay, thank you.